हलो एवरीवन नमस्कार आदाब सस्रिकाल की हल चाल मैं हूँ डॉक्टर परमजीत और आप देख रहे हैं डॉक्टर एडुकेशन और हम एक बार फिर और हम एक बार फिर आपके साथ लाइव हैं हैं वी आर बाक इंटो बिजनेश अगें बाक तो फॉस्पिटल स्वाड़ी मुझे पांच मिट लग गए एक्चुली मैं थोड़ा लॉस्ट टाइम आप टाइक शोट वीडियो शोट वीडियो मैं रिकॉर्ड कर ली मैं भी कुछ दिनों देर में डालूंगा और एक अच्छ चीज़ेंगे देखो दोस्तों अभी मैं वह वीडियो नहीं बना सकता इतना टाइम नहीं है कि कौन सी मसल के एक्साइज कैसे करनी है बट मैं यह बता सकता हूं कि आपका ट्रेनर सही है या गलत तो वह मैं जरूर बताओंगा आपको ताकि आपको गाइडिन्स मिले हां बा तो उस दर्वाजे से लोग आ सकते हैं डिस्टरब करने के लिए तो लेट सब्सक्राइब करने के लिए अच्छा कल के वीडियो में मैंने फिर बाद में देखा कुछ क्वेश्चन बीच में छूड़ गए तो सुरी उसके जवाब मैं दे दूंगा थोड़ी देर बाद और उसके जवाब कैसे दूंगा देखता हूं बट मिल जाएंगे कीप फॉलॉइंग मी और किसी को हाट अटेक आया या हाट फेलियर हो और आस पास में हॉस्पिटल ना हो उस एमर्जंसी में क्या करें जान बचाने के लिए कैसे बचाएंगे जान very good question, very good question देखिए, ये दो चीज़े को basic समझ लीजे, अगर किसी को heart attack आ रहा है और heart failure, दो अलग चीज़े, heart failure, heart attack के बाद होता है, जब heart काम करना बन कर देता है, या कम कर देता है heart काम करना कम करेगा, तो आपकी blood आगे pump नहीं हो रहा है तो पीछे आपके lungs में पानी भरेगा सबसे पहले आपका सांस फूलने लगेगा वो पहले चलने फिरने पर सांस फूलेगा, जो दूसरे उसी उमर के लोगों का नहीं फूलता, उससे जादा फूलने लगेगा, ऐसा नहीं कि आपका सांस फूल रहा है तो आप बोलेगे, मेरा हार्ट फूलर हो, वैसा नहीं हो था अगर आपको लग रहा है कि आपकी उमर के लोग हैं आपकी जितने फिटनेस है, लेकिन उन से जादा दो गुना आपका सांस फूल रहा है तो सांस फूलना एक बड़ा साइन है हार्ट फेलियर का, बलड प्रशर लो होना पल्स रेट बढ़ जाना, यह सब लेकिन यह सब साइन्स आपको में जिर नहीं दिखेंगे आपको दिखेगा सांस फूल रहा है सांस फूल रहा है, तो हार्ट के टेस्ट कराओ हार्ट फेलियर दूसरी चीज, Heart Attack Heart Attack में बहुत लोगोंको चाती में दर्द होगा पसीना आएगा, सबको नहीं आएगा Diabetes वाले लोगों को चाती में दर्द पसीना नियाएगा, सिर्फ घबराट हो सकती है सिर्फ सांस फूल सकती है सांस फूलना Heart Attack में भी हो सकता है because उसी समय जैसी heart attack हुआ heart का उस समय काम करना कम हो गया हो हिस्सा और उस समय फिर से lung में pressure हो के सांस में छाती में पानी भरने लगा सूजन आने लगी सांस फूला so आप क्या कर सकते हो hospital obviously पहले रश्टो करना ही है because there is not much things you can do but first thing which you can do is अगर आपको sure है get an ECG hospital नहीं है कोई छोटे मोटे clinic में चले जाओ वहाँ कहीं पर भी पहला काम करो ECG because ये confirm करना बहुत जरूरी है कि heart attack है या नहीं heart failure है या नहीं और उस दोरान blood pressure, दिल की धड़कन blood sugar, ECG ये चार test बहुत जरूरी है ये चार जरूर करवाईए उसके basis पर first line आप first rate डे सकते हो अगर blood pressure low है तो फिर आप, क्योंकि देखिए सब को पता होगा एक sorbit rate नाम की दवा आती है sorbit rate बहुत लोगों को पता होगा जबान के नीचे रखने वाली गोली आती है दिल के shape में होती है वैसे अलग भी होती है जो आप जबान के नीचे रखते है और छाती में दर्द में आराम हो जाता है कई heart के patient actually लेते हैं इसको लेकिन उससे blood pressure कम होता है तो अगर आपका heart attack हो रहा है और heart fail हो रहा है और उस समय आप sorbit rate ले रहे हो थोड़ी से खुलेगी हो सकता है flow वापस थोड़ा सा शुरू हो जाए आपका दर्द में relief हो जाए आपको time मिल जाए hospital जाने का पहले 6 गंटे बहुत ज़रूरी है golden period होता है पहले 3-6 गंटे में नस खुल जाए किसी भी दवा से या फिर stunt लगाने से तो आपके heart में किया हुआ damage हुआ damage वापस आ सकता है कभी-कभी attack silent होता है हो सकता है 6 गंटे, 8 गंटे, 12 गंटे एक दिन, 2 दिन, 4 दिन हो चुके हो इसलिए बहुत vigilant रहना पड़ता है बहुत aggressive रहना पड़ता है heart attack और heart failure के cases में किसी को भी छाती में दर्ध है, पसीना है किसी को भी सांस फूल रहा है तुरंत जाओ, बगल में, तगल में कहीं से भी ECG कराओ बिल्कुल कराओ, और किसी भी doctor को किसी भी cardiologist को जाके दिखाओ that is very important उस समय कोई ऐसी दवा नहीं है जिससे के आराम हो जाएगा सांस फूल रहा है, पानी नहीं देना कुछ खाने पीने को मत देना ये चीज भियाद रखना heart attack हो या heart failure हो खाने पीने को कुछ मत देना कोई घरेलू, नुस्का, कोई ऐसी चीज नहीं है जो वहाँ पे अठके clot को खोलेगी दवा ही है, एक sorbitrate दवा है, जो कर सकती है और खून पतला करने की दवा है, जो दे सकते हैं डिपेंड करता है, आप हर एक केस में मान लो किसी का liver problem है, अल्रेडी खून पतला है, अल्रेडी खून पतला करने की दवा ले रहे ठीक है, so that is the idea, right sorry थोड़ा लंबा हो गया इसको आंसर, next question ले रहा हूँ, good afternoon sir, मेरी problem ये है कि कभी-कभी मुझे urine के साथ sperm आ जाता है, क्या problem, it's normal it's absolutely normal, उसमें कोई tension नहीं है, stress eco directly पहले eco तो करा ले screening करा ले, आप window देख ले, फिर मैं आता हूँ ठीक है न, it's a normal thing, don't worry about it, कभी-कभी ऐसा होता है, जब आप masturbate करते हो, जब आप ejaculate करते हो, तो आपको कहा लगता है, कि जो आपकी urine की जो नली है, urine थरा, उसके अंदर से एक-एक bone sperm का सारक-सारा भार निकल जाता है, नहीं उसमें थोड़ा बहुत अंदर रहेगा थोड़ा बहुत इधर चिपका, उदर चिपका, इधर रास्ते में और जब urine करोगे, वो flush हो जाएगा so urine में थोड़ा बहुत ये आ सकता है don't worry about it, है न so don't worry, it's normal ठीक है प्रणव जी, my trainer tells me not to work abs after working out legs is this true? इसका कोई लेना देना नहीं है, प्रणव जी चीक है, you can work abs, you can work shoulders, you can work anything after anything you can work anything after anything so don't worry about it, right हाँ, अब वो trainer अपने आपको set दे रहा है कि मेरे हिसाब से exercise करो, उसने आपके abs के लिए दूसरे दिन रखे होंगे so that is the thing, लेकिन ऐसा कोई hard and fast rule नहीं है कि ये नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते ऐसा कुछ नहीं, अगर वो कह रहा है कि abs को दिन में ये हफते में ये दो ही बार करना, ये दिन ये दिन इसके साथ अगर आप उसका plan follow कर रहे हो, plan follow करो ठीक है, बड़ ऐसा कोई वो नहीं है कि abs को legs के बाद नहीं मार सकते कुछ हो जाएगा, ऐसा नहीं है सूरज तमंग, how to remove pimples, red marks pimples red marks हा रहे हैं, that means अभी अभी नया नया pimples नहीं तो वो dark हो जाता, dark marks are pimple scars, red mark is an active pimple inflammation, red mark is an inflammation, उसमें आपको anti pimple cream लगानी होगी, वो anti pimple cream वहाँ का inflammation गिराएगा, कम करेगा, उसके लिए erythromycin या clindamycin की cream आती है, वो लगाईए, ठीक हो जाएगा, दो से तीन से चार दिन, पांच दिन, एक हफता भी लगता है, उसके लिए उसको care करना होगा, ठीक है, उसको बार-बार छेड़ेंगे, दबाएंगे, पुछकाएंगे, तो वो फिर स्कार होगा, अच्छा खासा गड़ा बन जाएगा, पर से शुरुची, शिवाम गुपता, सर एक वीडियो फ्रनलम पर बना दो, फ्रनलम, I'll see, I'll make a short video on it, OK, treatment for lipomas, I've already explained this in a detailed video, there is no other treatment for lipomas, only excision, and you have to find out the reason, क्यूं हो रहा है lipoma, reason is some irritation, कोई ना कोई irritation, right, I have explained this in another live discussion also, lipoma पर दोक्टर एडट्रिकेशन, टाइप करिए YouTube पे discussion सुनिए आपको पता चल जाएगा और मेरा detailed video देखिए इस पे Bikram Jeet Singh HQII HQII क्या होता है full form लिख लेते तो अच्छा होता जनाब Sir, tell about the use of fruits and bodybuilding It's very useful They are very good for avoiding insulin resistance for avoiding high sugars and for your gut intestinal absorption, vitamins, nutrients बहुत अच्छी चीज़ है protein छोड़के protein छोड़के fruits में बहुत को essential fats छोड़के fruits में सब कुछ है So, you need to have fruits in a regular diet आपको जो regular multivitamins लेते हो वो लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आप fruits ले रहे हो आपको fiber नहीं लेना पड़ेगा power बढ़ जाता है So, all these things can handle आपका show intestine है बुरे से बुरे चीज़ों को handle कर पाएगा आपने गलत चीज़ खाली Even आपको किसी मान लेजे मिलावटी चीज मिलती है मान लो कोई मिलावट वाली चीज मिल रही मान लो कोई whey protein में मिलावट है उसमें आप मान लो किसी ने भूसा डाल दिया मान लो किसी ने कुछ डाल दिया कुछ डाल दिया So, यह और आपके problem किस में आ रहा है उसमें जितना protein है वो तो absorb हो जाएगा लेकिन बाकी जो भी है whatever it is plastic है उसका effect आपके intestine पे आयाएगा आपके intestine में आपको चाहिए fiber fiber ही है जो चीजों को trap कर लेता है bulk के साथ वो actually निकल जाएंगे कई बार आपने देखा होगा कई चीजों के छिलके वैसे के वैसे निकल जाते है कई चीजों के hairs कुछ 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 चीजे वैसे के वैसे नीचे से लैटरिन में गल जाते हैं अगर आपकी fiber अच्छा quantity fiber और बानी है so fruits are the best fibers right and vitamins so body building हो नहीं हो fruits are very important आईशा अल्वी weight gain क्यों होता है women's में ज्यादा women's में ज्यादा weight gain नहीं होता women's भी पत्ली होती है ऐसा कोई वो नहीं है कि women है तो women का weight gain ज्यादा होगा या मर्द है तो उसका weight gain ज्यादा नहीं होगा जो बैटके खाएगा वो weight gain होगा जो दौड भाग करेगा उसका weight gain नहीं होगा it depends upon और women's में hormonal imbalance बहुत हो सकता है that is one reason तो आपके case में आप hormonal check-up कराईए hormones के videos देखिए thyroid से लेके PCOS, PCOD इन सब के videos देखिए कोई ना कोई background reason है apart अगर diet नहीं है कारण अगर diet आपकी ठीक है अगर exercise level ठीक है अगर calorie deficit है फिर भी weight loss नहीं होगा there is a reason there is a medical reason go and check it out और women में ऐसा कोई predisposing feature नहीं होता कि women में अलग है थोड़ा सा जरूर metabolism जो है because muscle mass men में ज़ादा होता है तो muscle mass के साथ उनकी energy level metabolism level बढ़ जाएगा जितनी muscle उतना वो because muscles are the contracting thing वो contract करेगी वो energy चाहिए वैसे woman में weight कम है आप 50 kg 40 kg की woman और 80-90 kg का बंदा तो बंदे में तो थोड़ा metabolism या energy जो खाने पीने की शमता जादा होगी है वो दोनों के दोनों सेम चीज़े सेम टाइम में सेम चीज़ खा रहे हैं ये भी 3000 calories ये भी 3000 calories तो वो में जादा जल्दी मोटी होगी bottom line basically है नहीं समझ रहे हैं बात को उसके बाद sir how to get rid of palpitations only way is exercise I have explained this in two videos एक video आपने देखना है palpitation by doctor education दूसरा video आपने देखना है anxiety by doctor education दोनों देखिये you will understand the answer hello sir I am good Deepak ji I am good Mahindra ji I am Sachin Chauhan sir U-R-A-I-N urine pilla R-E-A अच्छा urine pilla pilla R-E-A-A-H urine pilla R-E-A-H that is nothing to worry about it can be dehydration can be a side effect of any medicine मतब किसी दवाई से या या मल्टी विटामिन से या फिर dehydration से आपका urine pilla सकता है infection से भी हो सकता है अगर आपको doubt है तो urine routine microscopy करा लिजे 40-50 रोपे का test होता है आपको पता चल जाएगा दूसरा चीज आप करिए पानी बढ़ा दीजे और तीसरी चीज fruits खाईए ठीक है ये तीन चीज करिए hopefully आपका ठीक हो जाएगा and don't go away without liking the video right? don't be selfish don't be selfish माशा अल्ला सुभान अल्ला जी please tell me about ligament angry ligament injury बोलना चाह रहे होंगे देखिए कितना हम logic लगा लेते हैं ligament injury के बारे में हमने एक video बनाया है माशा अल्ला जी कैसे बनी की body I think 11-12-13 something like that is the series ligament injury अगर होती है it has very negligible बहुत ही कम उसमें repairing ability है यह बात याद रखिए हम सोचते हैं कि ligament strong हो सकते हैं जी हां strong हो सकते हैं जितना जिस पे slowly आप लगाओगे process over a period of time ligament strong हो सकते हैं जब strong होते हैं तो उनकी minor form में recovery हो सकते हैं but actual पूरी तरह नहीं ligament tear हो जाएगा नहीं recover होगा inflame होगा recover हो जाएगा scar हो जाएगा scar वाला उतना elasticity नहीं रह जाती it will cause problems so ligament is like 10-20 times less repairable as much as your muscles so ligament and tendons are very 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 important उसको maintain रखना ठीक है number one reason इसी topic पे आपका आएगा how to check your trainer because trainer आपकी muscle की तो ऐसी तैसी कर देगा कि muscle ऐसे मारो ऐसे मारो सही मारो पर trainer का काम है पहला काम है injury prevent करना बाद समझे जिस तरह एक teacher का काम है पहला काम है कि बच्चे बिगड ना जाए सीखें वो तो बाद की बात है पहला काम है discipline बच्चे बिगड ना जाए discipline मतलब जो भी है माबाब का भी पहला उदेश है यह नहीं कि बच्चे को बढ़ा लिखके बढ़ा करना है लेकिन पहला उदेश है बच्चे बिगड ना जाए अगर आपके बच्चे गुंडे मवाली चोर चुके बर रहे है तो फिर आपका क्या काम वैसी ही अगर आपके बड़ी-बड़ी बढ़ी बन गए लेकिन आपके इंजरी में दस बार इंजरी हो गई है लिगमेंट में दस बार इंजरी होगी अच्छे अच्छे ट्रेइनर में गलती निकलेगी अगर आप उस सीरीज के आप से चेक करोगे तो और इस नाट रॉंग कोई-कोई अच्छा ट्रेइनर भी एक चीज में गलती हो सकती इंसान है गलती है तो फिर भी इस गुड विल हैंडल दाट विल सी अगर अलर्जिक राइनाइटिक्स है तो खबरदार आपने अंटिबाइटिक्स लिए उसका ट्रीटमेंट अंटिबाइटिक्स है ही नहीं आप खुद कहरें, it's not infective rhinitis, it is allergic rhinitis, allergic rhinitis में antibiotics नहीं देते, bottom line, ठीक है, तो antibiotics गलती से मत ले लीजी का, allergic rhinitis का treatment, cold वाले वीडियो में हमने बताया है, go and watch the video, cold and cough, cold by Dr. Education, cough by Dr. Education, treatment, कारण सब बताया है, वो जाके follow करिए, ठीक है, यह वीडियो देखें, Dr. Education चैनल पर, पाजी, 170 gram protein है, 300 gram carbohydrate है, 50 gram fat होगा, तो चल जाएगा, no big deal, it's good enough, no problem, अगर यह 40, 40, 10 है, 300 से 50 है, चल जाएगा, इससे आपकी maintenance हो जाएगी, it's not a bad diet, activity level थोड़ी अपने सही रखिएगा, ओके, फरीहाज जहीर, डॉक्टर साब, टॉंसिलाइटिस की medicine in pregnancy, ओके, सी टॉंसिलाइटिस अगेन इंफ्लामेशन हो सकती है, इंफेक्शन हो सकती है, प्रेगनेंसी के दौरान आपको बहुत जादी medicine नहीं दे सकते है, तो बहुत limited antibiotics, बहुत limited दवाएँ होती है, तो अगर आपको टॉंसिलाइटिस हो गया है, तो आपको अपने गाइनेकलोजिस्ट और अपने ENT specialist, दोनों से consult करने होंगे, कि आपकी lifestyle में cat changes हो, आपकी medicines कौन सी दी जाए, एक antibiotic चल सकती है, अगर वो ENT doctor को अंदर से देखने से उस पे पस या कुछ दिखा, अगर सूजन जादा है, इंफ्लमेशन जादा है, तो antibiotics कुछ दिनों के लिए 5 दिन, 6 दिन, 7 दिन, 12 दिन ऐसे चल सकती है, और आपको gargles के लिए दिया जाएगा, steam inhalation बूली जाएगी, बीटाणीन गारगल हो, या दवाई वाले गारगल हो, दूसरे दवाई वाले गारगल हो, वो जकते हैं, और कुछ दवाएं दी जाएगी, 5-7 दिन में ठीक हो जाएंगे, make sure करिए, ginger is good, अदरक आपके लिए ठीक है उस दौरा जाता है, तो यही चीज़े आपको अपने gynecologist से discuss करनी, आपके pregnancy case में, आपके blood pressure, blood sugar, आपके case में क्या मना कर रहे हैं वो, आपके नीचे बच्चे का क्या status है, कई बार pregnancy में चाय भी मना कर दी जाती है, तो ऐसा तो नहीं है, तो gynecologist से बात करिए, ठीक है, ऐसा कोई वो है कि एक में दवा यहां तो ऐसे भी, it's not treatment, it's education, remember that, Piyoji, what should, what should handle carrying angle, what, sir, what should handle carrying angle, sorry, Piyoji, I couldn't understand your, your question, okay, please, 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 penis, penis ferulum, okay, I'll, I'll watch your video, see your video on this, muscle soreness necessary है, क्या, जी हां, muscle soreness is necessary, जब तक आपकी muscle में metabolic fatigue नहीं होगा, तब तक वो actual, उतना potentially growth नहीं होगी, जितनी आपकी कर सकते हैं, muscle maintenance के लिए soreness की ज़रूरत नहीं है, growth के लिए soreness की ज़रूरत है, और कितने देर last करनी चाहिए, जैसे मैंने अभी बताया, बड़ी muscle में soreness can last up to two days, ज्यादा ज्यादा three days, legs में तो से तीन दिन तक last कर सकती है, छोटी muscle में एक दिन से ज्यादा ज्यादा एक दिन, मतलब एक दिन ही होती है, four arm के biceps में एक दिन scoreness बहुत है, दो दिन हो रही है, आप over workout कर रहे हो, मुझे भी weight loss करना है, ऐसे बहुत लोग होंगे इरा जी, बिल्कुल अच्छे से करिए, weight loss का वीडियो देखिए, इस channel पे weight loss by doctor education, थोड़ा time दीचिए, your knowledge will increase, you will know what to do, so weight loss हो जाएगा, let's see कितने questions हो गए हैं, इस minute हो गए हैं, बहुत time हो जाता है, एक दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, और के नाओ, दस, बापरे, बहुत question हो गए, ओके, let's see, एक दो question और बीच में से ले रहे हैं, liver abscess का reason क्या होता है, liver abscess infection है, और कुछ नहीं, आपके liver के अंदर pus भर गया है, liver उसको cover कर लेती है कि गोला बन जाए, वो liver abscess है, abscess का मत कहीं भी abscess है, वो infective है, infection, bacteria, basically pus बना रही है, उसको निकालना पड़ेगा, या फिर दवा से सुखाना पड़ेगा, एंटिबाइटिक्स लेना पड़ेगा, ओके, आप एक gastroenterologist को दिखाईए, liver abscess के लिए, then, alcohol fatty liver कब पूरा, कब ठीक हो सकता है, जनाब, ये बताइए, अगर हमने आपके हाथ में, अगर अपने आपको हाथ में चीरा मार दिया, ठीक है, तीन चार चीरा मारते है, एक छोटा, एक और डेप्ट में, एक और डेप्ट में, ठीक है, जो छोटा वाला है, वो तो गायब हो जाएगा, अगर पूरा एक दम अंदर तक है, तो सकार इतना मोटा बन जाएगा, क्या वो कभी गायब होगा, नहीं होगा, वैसी ही लिवर में है, अगर डेमेज थोड़ा सा है, थोड़े से लेवल पे, थोड़ा बहुत फाइबरस टिश्यू, थोड़ा बहुत सकार, ठीक हो सकता है, लेकिन पूरा सकार एकदम, डेप्थ वाला एकदम गाड़ा हो गया, लिवर आदिस जादा खराब हो गया, 80% खराब हो गया, तो वो नहीं ठीक होने वाला, फिर लिवर ट्रांस्प्लांट, राइट, फैटी लिवर पे बहुत डीटेल वीडियो है, जाके देखिए, क्या ह हो रहा है, आपके लिवर के अंदर, अगर दारू पिते हैं, अल्कॉहलिक फैटी लिवर वीडियो देखिएगा, यूट्यूब पे, पूरा नहीं ठीक होता, तो टाइम की बात ही नहीं गई, कुछ एक्स्पेरिमेंटल टेक्निक्स अभी आ गए है, जैसे इंस्टिटुट प्रोसेस है, वो ज्यादा फास्ट हो रहा है, तो आगे का पता नहीं, आज, ओके, तो इसलिए दारू मत पियो, ओके, नेन किरन खुराना जी, सर, वेन एट स्वीट थेंग्स, आइडू नोट फील बेटर, आएम नोट डाइबेटिक परसन, आइडू नोट फील बेटर, स जैसे खाना खाने के बाद, लेक्चर में आपको नीद आती, बस वो ही होगा, उसके बाद क्या होगा, दो, तिन, चार घंटे के बाद आपको भूक लगेगी, आपके अंदर एनरजी, बिकॉस अब इंसुलिन के बज़े से सारा शुगर यूज हो गया, अंदर चला गया, या तो fat बन गया, या use हो गया, उसके बाद शुगर होगी, कम weakness होगी, confusion होगा, तो ये because of eating very sweet simple sugars है, complex काब खाईए, थोड़े थोड़े मातरा में, हर चार घंटे में खाईए, fruits खालो, complex काब कुछ भी और खालो, ये problem हो जाएगी, solve, ओर राइट, किरन जी, सरी ये last question ले रह height, don't take ashwagandha to increase height, please, height कैसे increase होती है, कैसे नहीं होती है, मैंने वीडियो में बताया है, ashwagandha सिर्फ चीजों का blood flow बढ़ा देता है, तो nutrition level बच्चों में ashwagandha की कोई ज़रोत नहीं है, बड़े होने के बाद उसका कोई काम नहीं, I mean height बढ़ाने के लिए, so please don't take that, alright, that is all for today, alright guys, within 5-10 minutes, I'll be live on Instagram, Instagram पे आईए, बात करिये, पहले सवाल पुछने के कोशिश करिये, और अगर repeated question होंगे, तो skip कर देंगे, thank you so much, कोई भी question अगर miss हो गया है, इस live में या पहले वाले live में, उसके सवाल आपको मिल जाएंगे, just keep following me, okay, thank you so much, and don't forget to like the video before you go, okay, good day, have a happy day,